दोस्तों, औरत को ना सबके बारे में सोचना होता है, चाहे वो बात हो पति की लंबी उम्र की या फिर हो बच्चे के सही विकास की। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रही हूँ करवा चौथ के व्रत की। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे कि करवा चौथ के व्रत में कुछ भी खाना या फिर पीना मना होता है। अगर हम बात करें प्रेगनेंसी में व्रत कैसे करना चाहिए तो ये बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाता है, क्योंकि जो आप खाती पीती हैं वही आपके बच्चे तक पहुंचता है, वही उस बच्चे को लगता है। जैसा आप खाती हैं वैसे ही उस बच्चे को पोषण मिलता है। तो अब सवाल ये उठता है कि करवा चौथ का व्रत तो निर्जला होता है, उसमें पानी भी नहीं ले सकते हैं, तो आप अपना ख्याल कैसे रखेंगे? तो आज की वीडियो में इसी टॉपिक पर डिटेल में बात की जाएगी कि आप आपका करवा चौथ का व्रत कैसे इजी बना सकती हैं। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए वीडियो को अभी से लाइक कर दें और चैनल पर नया है तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आप तक ईजिली पहुंच जाए। दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आप करवा चौथ का व्रत कर रही हैं तो आपको सबसे पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, क्योंकि आपकी शारीरिक स्थिति, फिजिकल कंडीशन आपकी आपके डॉक्टर से ज़्यादा बेटर कोई भी नहीं जानता। तो वो आपको सजेस्ट करेंगे कि आपको व्रत करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो ये तो हुआ दोस्तों पहला पॉइंट, जो कि आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। फिर दोस्तों सेकंड है, आपको जो सरगी होती है, सूर्योदय से पहले कुछ खाने की आपको परमिशन होती है, तो उसमें आपको ज़्यादा हाई प्रोटीन वाले फूड लेना है। आपको बिल्कुल भी तीखा या फिर सॉल्टी नमक वाला खाना नहीं खाना है, ना ही कुछ ज़्यादा मीठा खाना है। इससे क्या होता है, आपको प्यास लगती है। और आपको बिल्कुल भी ऐसा खाना नहीं खाना जो कि जल्दी पच जाता हो। आपको प्रोटीन लेना है खाने में, तो जो कि स्लो डाइजेस्ट होते हैं, आपको ज़्यादा देर तक भूख का एहसास नहीं दिलाते हैं। तो वो है जैसे कि दोस्तों दाल खा सकती हैं आप, या फिर आप मावा खा सकती हैं, इससे आपको ज़्यादा देर तक भूख का एहसास नहीं होगा। फिर थर्ड है दोस्तों, एक आपका जिस चीज़ में इंटरेस्ट हो, आपको जो काम आप दिल से करती हो, जिस काम को करने में आपको बहुत अच्छी फीलिंग आती हो, वो काम आपको उसमें करना है। काम इन the sense कि ऐसा नहीं कि आप बर्तन घर के धो रही हो या फिर साफ़ सफाई करने लग रही हो, ऐसा काम आपको बिल्कुल भी नहीं करना। वो काम जो कि आपको जिस काम में इंटरेस्ट आता हो, लाइक आपको अगर आपको किसी से बात करना अच्छा लगता है तो आप बात कर सकती है दिन में, या फिर आपको इंटरेस्ट के अनुसार काम करना है, जैसे कि अगर आपको मेहंदी लगाना अच्छा लगता है तो आप मेहंदी बैठकर लगा सकती हैं। जी ऐसा काम आपको अगर म्यूज़िक सुनना अच्छा लगता है आप म्यूज़िक सुन सकती हैं। ऐसा काम जिससे कि आपका टाइम भी पास हो जाए और आपको पता भी नहीं चले कि काम भी हो रहा है और आपका चुटकियों में टाइम भी निकल गया। इससे आपको भूख नहीं लगेगी और आपको प्यास का एहसास भी नहीं होगा, क्योंकि आप उस काम में बिज़ी रहेंगी। या फिर अगर आपको ये काम करने में अगर आप सक्षम नहीं हैं, आप नहीं कर पा रही, इतनी कैपेसिटी नहीं है, तो आप आराम करें, आप लेट जाएं, चाहे तो आप सो भी सकती हैं अगर आपको नींद आ रही हो, तो आपका टाइम ऐसे ही कट जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। आपको उस दिन ज़्यादा बात नहीं करनी है, ज़्यादा बोलना नहीं है, ज़्यादा आपको चलना फिरना नहीं है, ऐसा कोई भी काम नहीं करना है जिसमें आपको मेहनत लग रही हो, जिसमें आपकी कैलोरी बर्न हो रही हो, लाइक ऐसा कोई भी काम आपको नहीं करना है, क्योंकि इससे आप थक जाएंगे और थकावट होगी तो आपको प्यास भी लगेगी और भूख भी लगेगी। और जैसा कि आप जानती हैं कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो प्रेगनेंसी में आपको और आपके बच्चे को नुकसान भी हो सकता है, आपकी तबीयत भी ख़राब हो सकती है। और अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आप करवा चौथ का व्रत कर रही हैं तो फिर आपको हल्का फुल्का पेट में दर्द, जी मचलाना, वॉमिटिंग जैसी शिकायत हो सकती है। ये नॉर्मल होता है क्योंकि आप कुछ खाती पीती नहीं हैं तो आपको ये सब प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको घबराना नहीं है। प्लस आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, आपको बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं लेना है, स्ट्रेस फ्री होकर कुछ भी करना है आपको। तो इससे आपको ज़्यादा थकावट भी नहीं होगी, भूख भी नहीं लगेगी और आपको प्यास भी नहीं लगेगी। दोस्तों अगर ये आपका पहला व्रत है, पहला करवा चौथ है, इससे पहले आपने या फिर आपकी शादी के बाद आप पहली बार ये करवा चौथ का व्रत कर रही हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आपको बिल्कुल भी ये व्रत करना ही नहीं चाहिए। अगर आप पहले व्रत में ही प्रेग्नेंट हो गई हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप ये व्रत ना करें, इस साल से, अगले साल से कर लें। और बाई चांस अगर आपकी इच्छा नहीं मान रही है, आपको करना ही है, तो आप अगर चाहती हैं तो फिर आपको क्या करना है, आपको कुछ दिन पहले से ही अपने आप को हाइड्रेट करना स्टार्ट कर देना है। मीन्स आपको खूब पानी पीना है, जितना हो सके ज़्यादा नारियल पानी पिएं। अगर आप कुछ दिन पहले से खुद को हाइड्रेट रखेंगी तो वो एक दिन ईज़िली निकल जाएगा। इतनी ज़्यादा दिक्कत तो आएगी पर इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। एक्चुअली मुझे भी ना बहुत अच्छा लगता था, बहुत एक्साइटेड थी मैं भी मेरा करवा चौथ को लेकर, और मैं मेरी करवा चौथ, पहली करवा चौथ पर ही मैं प्रेग्नेंट हो गई थी और मेरा 5वां महीना चल रहा था उस टाइम पर। तो मैंने भी दोस्तों यही किया था, कुछ दिन पहले से नारियल पानी पी लिया था। और जब सर्दी का टाइम होता है सूर्योदय से पहले, उस टाइम पर भी ना मैंने 2 नारियल के पानी पी लिए थे। तो मुझे इतना ज़्यादा फील तो नहीं हुआ, हुआ तो था, हल्की हल्की सी वॉमिटिंग आई थी और उल्टी जैसा मन भी कर रहा था, लेकिन पेट में कुछ था ही नहीं तो फिर वॉमिट कहाँ से होगी। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है, इसलिए मैं तो आपको सजेस्ट करूँगी कि अगर आपका पहला है तो ये आप स्किप कर दें, और अगर कर भी रही हैं तो अपने आप को हाइड्रेट रखना स्टार्ट कर दें अभी से ही, तो ये आपका ईज़िली निकल जाएगा। और जैसे ही आप पूजा करती हैं, शाम को व्रत करने के बाद आप पूजा करती हैं तो पूजा के बाद आप चाय कॉफ़ी ना पिएँ, हल्का या तो पानी पी ली। सबसे अच्छा ऑप्शन है आपके पास नारियल पानी। अगर आप नारियल पानी पी लेती है तो ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा। और थोड़ा हल्का फुल्का खाएँ, ज़्यादा एकदम से ना खाएँ, वैसे तो खिलता भी नहीं है और खाना भी नहीं चाहिए आपको एकदम से। तो दोस्तों हाँ, दोस्तों वीडियो को एंड करते करते मैं आप लोगों को एक और टिप देना चाहूँगी। दिन भर में अगर आपको कहीं पर भी ऐसा लगे कि आपके बस की नहीं हो रही हो तो भगवान के सामने बैठकर 2 अगरबत्ती लगाकर भगवान से क्षमा मांगकर, माफ़ी मांगकर 2 अगरबत्ती लगाकर आपको एक बैठक में जो भी लेना हो, आप चाहे तो फ्रूट्स ले सकती हैं, जूस ले सकती हैं, पानी ले सकती हैं, चाय ले सकती हैं। एक बार उसी जगह पर बैठे बैठे भगवान के सामने हाथ जोड़कर आप ले सकती हैं, क्योंकि प्रेग्नेंट महिला को ना सब कुछ माफ़ होता है। और आपको ना ये सब अगर आपको प्रॉब्लम हो रही हो ना तो आप ऐसा कर सकती है, क्योंकि भगवान इस बात का बिल्कुल भी बुरा नहीं मानते, क्योंकि आपको आपके पति के साथ साथ आपके बच्चे की सेहत का भी ध्यान रखना है। आप ये मत भूल जाना करवा चौथ के व्रत के टाइम पर इतने एक्साइटमेंट में ये मत भूल जाना कि आपके अंदर भी एक नन्ही सी जान पल रही है। इसलिए आप कुछ ना कुछ अगर आपका पहला व्रत है तो आप कुछ ना कुछ दिन भर में जूस लिक्विड वगैरह लेती रहें। और अगर आपकी इच्छा नहीं कर रही बार बार लेने की तो आप एक बार में एक टाइम में कुछ भी ले सकती हैं, चाहे वो एक बार हो या दो बार हो, जितनी बार भी आपको लेना हो, या फिर ज़्यादा नहीं तो एक बार बैठकर भगवान के सामने भगवान को भोग लगाकर आप ले सकती हैं। भगवान इस बात का बिल्कुल भी बुरा नहीं मानेंगे। तो दोस्तों I hope कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.